नमस्कार दोस्तों, मैं हूं सूरज अग्रवाल। आप देख रहे हैं आपका प्यारा YouTube channel gardening is my passion का हिंदी वर्सन। दोस्तों आज मैं आया हूं galiff street market. ये कलकत्ता का पौधों का, फूल का या फलों का पौधों का सबसे बड़ा मार्केट है। सारी चीज़ यहाँ से मिल जाएगी। ये सियालदह स्टेशन के बिल्कुल नज़दीक है। श्याम बाजार का पाँच माथा का मोड़ से बिल्कुल नज़दीक ये जगह का नाम है Bagjbazar. इस इलाके में galiff street market, ये जो लंबा एक गली सी दिख रही है आपको, पूरा बाजार बड़ा हुआ, सारे जो नर्सरी के चीज़ें हैं, जितनी तरह के फूल के पौधे, फलों के पौधे, जितनी तरह के नर्सरी के आइटम होते हैं, जितने तरह के मैन्यूर होते हैं, फर्टिलाइजर होते हैं, पॉट्स होते हैं, गमले होते हैं, सारी चीज़ आपको एक से एक चीज़ मिल जाएगी। और यहाँ पर सभी सारे जितने सारे ड्रेसिनिया का पौधे, एरेलिया का पौधे हैं, अच्छे अच्छे पौधे आपको मिल जाएंगे। ये सारे मॉर्निंग ग्लोरी है जो आपको करीब 100-150 रुपये में मिल जाएगी। ड्रेसिनिया मिल जाएगी करीब 100 रुपया में, एरेलिया मिल जाएगा 50 रुपये में। ये अब्रा के डारबा गुलाब फूल है, 100 रुपये में मिल जाएंगे आपको। पॉइंटसेटिया है, बहुत अच्छा है, 100 रुपये में आपको पॉइंटसेटिया के मिल जाएंगे। और तरह तरह के आपके जो हिबिस्कस हैं, गुड़हल के पौधे मिल जाएंगे आपको 50 से 100 रुपया, डिपेंडिंग ऑन the variety. और सारे गजेनी टाइप के जो क्रिसंथेमम है, गुलदाउदी के पौधे मिल जाएंगे। और बुगेनविलिया है, और बहुत बहुत तरह के जितने भी तरह के आप सोच सकते हैं पौधे यहाँ पर सारे के सारे पौधे, फूल के या पौधे या फल के पौधे, ये तो कुंडो है, तरह तरह के पौधे आपको मिल जाएंगे 40-50 रुपये में, 100 रुपये में, 150 रुपये में, और डिपेंडिंग ऑन the quality और साइज और shape of the flower and plants. और आपको ये आप मार्केट में ज़रूर एक बार विजिट करिए, आपको मैं लेके चलता हूँ सारा। ये देखिए, ये है ब्लीडिंग हार्ट वाइन, 60 रुपये में मिल जाएगी आपको ब्लीडिंग हार्ट वाइन। और ये आपके मॉर्निंग ग्लोरी अगर टॉप में मिल जाएंगे। ये मेरेंडा है, 60 से 80 रुपये में मेरेंडा मिल जाएंगे आपको। और तरह तरह के जितने भी फोलियस प्लांट्स है इसमें आपको मिल जाएंगे। तरह तरह के ये जो सिंगोनियम है, ये फिर और तरह तरह के एरेलिया है, तरह तरह के एरेलिया मिल जाएंगे आपको। और फोलियस प्लांट्स, फ्लावरिंग प्लांट्स, तरह तरह के जितने भी आपको सोच सकते हैं सब तरह के पौधे इसमें यहाँ पर आपको बहुत उचित दाम में आपको मिल जाएंगे। तो आप आइए यहाँ पर और आपको मैं एक एक करके दिखाता हूँ क्या क्या मिलेंगे। ये ग्लैडियोलस का बल्ब है, ये देसी बल्ब है, ये आपको मिल जाएंगे 6 से 10 रुपये में। जो बड़े साइज़ के जो है ये केनियन बल्ब है, इसके प्राइस है 25 रुपये। ये करीब 3 इंच के डायमीटर का है, ये काफ़ी बड़ा होता है। और इसका फूल भी होता है डबल या पल मल्टीपल पेटल के होते हैं। तो आपको दिखाऊंगा मैं कभी, इसका मैं ग्रो करूंगा तो आपको मैं दिखाऊंगा कैसे ग्रो करता है। और सामने जो देख रहे हैं वो कालिम्पोंग वैरायटी है, उसका दाम है 15 रुपया। और इसको आप ग्रो करेंगे तो इसका फूल आप देखने लायक होगा, मल्टीपल फ्लावर का जो फूल होगा। और ये जो देख रहे हैं रजनीगंधा है, ये डबल पेटल का रजनीगंधा है, इसका रेडीमेड फ्लावर प्लांट में आपको मिल जाएगा 25 रुपये में। और ये जो देख रहे हैं रजनीगंधा का बल्ब है, बहुत चौड़ा 4 से 5 इंच का डायमीटर का, इसका आप बल्ब लगाएंगे दिसंबर या जनवरी में तो 2 महीने में इसका फूल खिल जाएंगे।
और फूल मैं आपको दिखाता हूँ कितना मल्टीपल पेटल का रजनीगंधा कैसा होना चाहिए, कैसा हो सकता है एक रजनीगंधा। आप इसको लगाएंगे, 50 रुपये इसकी कीमत है, और इसको आप लगाएंगे तो ये देखिए फूल कितना एकदम गुच्छा बड़ा फूल है। एक स्टिक में इतना फूल हो सकता है और एक एक फूल में कितना पेटल्स हो सकते हैं, ये आपको देखने लायक है। और ये मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगा इनका एड्रेस भी, आप चाहे तो इससे मंगवा सकते हैं सारे, या यहाँ आके ख़रीद सकते हैं आप। और ये 50 रुपये में एक बार आप खरीदेंगे, ज़िंदगी भर आप दूसरी बार खरीदने की ज़रूरत नहीं है। ये सारे गुलाब हैं तरह तरह के, आपको 40 से 50 या 60 रुपये में गुलाब मिल जाएंगे, तरह तरह के गुलाब डिपेंडिंग ऑन the size. और तरह तरह के मॉर्निंग ग्लोरी है यहाँ पर, पीछे और भी तरह तरह के प्लांट्स है। ये देखिए आपको मैं दिखा रहा हूँ, ये है स्वीट चेरी, बारबाडोस चेरी, ये मिल जाएंगे आपको 100 रुपये 150 रुपये में छोटे पौधे, और बड़े पौधे 200-250 रुपये में। और तरह तरह के गुड़हल आपको बेंगलोर वैरायटी या फिर देसी वैरायटी या तरह तरह के जो पुणे वैरायटी के हैं, और उसका प्राइस भी अलग अलग होते हैं, 40-50 से शुरू कर 100 रुपये तक। और आप हैंगिंग बास्केट में चाहते हैं कि इसको लगाएं इपोमिया, इसको हम शकरकंदी के बोलते हैं, ये कलर वैरायटी है, हाइब्रिड वैरायटी, ये हम लगाते हैं, ग्रीन वैरायटी, गोल्डन वैरायटी। और आप चाहते हैं वेरीगेटेड वैरायटी, ये भी आपको मिल जाएंगे 50 से 60 रुपये में, बिल्कुल ये पॉट समेत। एक बार लगाएंगे, ये ईयरली चलते हैं, साल साल चलते हैं, एनुअल प्लांट है, पेरिनियल प्लांट भी है। और तरह तरह के आपको जो गेंदे के पौधे हैं, डबल अफ्रीकन जायंट या फिर इनका की वैरायटी आजकल चल रही है, तो वो आप गेंदे मिल जाएंगे 20 रुपये में, 30 रुपये में आपको मिल जाएंगे पॉट समेत। और ये तो तरह तरह के जो फ्लावर्स हैं आपको मैंने दिखाया, ये जेट प्लांट भी आपको मिल जाएंगे और एडेनियम मिल जाएंगे। जेट प्लांट आपको 40 से 50 रुपये में जेट प्लांट का आपका पौधा मिल जाएगा और ये बहुत आसान है। ये एरेलिया है, वेरीगेटेड एरेलिया, 40 रुपये में मिल जाएंगे आपको, जो बहुत अच्छा। और ये है एक UMP nursery, और ये मिस्टर भट्टाचार्य है, ये क्लेटेनिया है प्लांट, ये तरह तरह का कलर होते हैं इसमें। ये सर्दियों का पौधा है, फोलिएज प्लांट, 150 रुपया में आपको मिल जाएंगे ये। और आप चाहते हैं कि सिंगोनियम का पौधा जो है, जो छोटे पौधे होते हैं ड्वार्फ वैरायटी, वो भी आपको मिल जाएंगे यहाँ पर। और तरह तरह के जो एग्जोटिक प्लांट ये मिल जाएंगे। ये जो सिंगोनियम है ड्वार्फ वैरायटी, इसको भी आपको मिल जाएंगे 100 से 150 रुपया में पॉट समेत, गमले समेत। और कुछ जो है एलो जो है ड्वार्फ वैरायटी के एलो, ये मिल जाएंगे 100 रुपया में, या फिर आपको हवार्थिया मिल जाएगा 100 रुपया में ये पॉट समेत, या फिर आपको गैस्टेरिया ये मिल जाएगा 150 रुपया में। तरह तरह के पौधे जितने भी हैं एग्जोटिक प्लांट ये आपको मिल जाएंगे। ये है स्पैडीफाइलम, जिसका हम ग्राउंड ऑर्किड कहते हैं। इसका फूल की जब स्पाइक निकलती है पर्पल कलर की, बहुत खूबसूरत दिखती है। ये आप मिट्टी में ग्रो कर सकते हैं ऐसी ऑर्किड। ये है कैटेलिया ऑर्किड, इसको ये प्राइस बताया इन्होंने 500 रुपया। हिमांशु भट्टाचार्य इनका नाम है, मैं इनका डिस्क्रिप्शन लिंक पे दे दूंगा इनका पूरा। और ये इन्होंने बताया फ्री फार्म, पता नहीं क्या नाम है, ये फ्री फार्म बताया इन्होंने। और ये फार्म आप इंडोर भी लगा सकते हैं, आउटडोर भी लगा सकते हैं।
इनका इन्होंने प्राइस बताया 200 रुपया, तो मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा। अगर आपको चाहिए इस तरह के पौधे तो आप यहाँ आके डायरेक्ट खरीद सकते हैं या फिर डिस्क्रिप्शन बॉक्स में इनका फ़ोन भी कर सकते हैं। कैसे क्या मिलेगा यही बता पाएंगे आपको, कैसे ये परचेज़ करना है। तो तरह तरह के आपको बहुत बहुत अच्छी अच्छी तरह के जो वैरायटीज़ है जो और कोई मार्केट में नहीं मिलती, ये galiff street market में आपको मिल जाएगी। और ये सिर्फ संडे को खुलता है। ये हॉलैंड के है लीलियम, 80 रुपये ये मांग रहे एक एक, इसमें बहुत अच्छे फूल खिलते हैं। और ये मेरे एक दाएं तरफ सब्सक्राइबर है और ये जो है, और ये बाएं तरफ इसका हिमांशु भट्टाचार्य, कुछ सब्सक्राइबर मेरे मिल गए तो उनसे मैं मुलाकात करवा दिया आपका। ये देखिए काफ़ी सारे सीजनल फ्लावर प्लांट, स्पेशली जो हमारे गेंदे हैं, गेंदे मिल जाएंगे, गुलदाउदी या गुलदाउदी मिल जाएंगे आपको तरह तरह के, खूब चिली प्लांट भी मिल जाएंगे, कुछ जो है आपको जो लकी बम्बू प्लांट है वो भी मिल जाएंगे। ये लकी बम्बू प्लांट के स्पेशलिस्ट ये दुकान है और ये 2 टायर या 3 टायर के लकी बम्बू बेचते हैं, 100 रुपया, 150 रुपया, 200 रुपया piece, depending on the size. और ये इनका प्रोडक्शन है लकी बम्बू के न्यूट्रिशन देने के लिए, इसका खाद है लिक्विड खाद लकी बम्बू के पानी में डालने के लिए 2-4 बूंदे डाल दीजिए हफ्ते में, तो कहते हैं कि अच्छा होता है। ये थोड़े जेली बॉल है जो ट्रांसपोर्टेशन करते हैं एक जगह से दूसरी जगह, तो लकी बम्बू में इसको ट्रांसपोर्टेशन में हेल्प करता है जेली बॉल। और ये खाद आप दे सकते हैं, पता नहीं क्या है, मेरे ख्याल से तो NPK होगा 20-20-20। और कुछ आपको चाहिए कि ये बल्ब्स लगाने हैं तरह तरह के, लीलियम जो होते हैं तरह तरह के बल्ब्स होते हैं, जो ग्लैडुलस होते हैं वो यहाँ पर ब्रोशियर समेत दिखाते हैं कि कौन सा फूल का कौन सा कलर होगा। ये बल्ब्स या ग्लैडुलस या फिर कोई भी ट्यूबर्स खरीद सकते हैं यहाँ से। और ये 10 से 15 रुपया में मिल जाता है आपका, डिपेंडिंग ऑन the variety. जैसे जैसे आप कहेंगे ये कलर चाहिए मुझे, ये कलर चाहिए, तो उस तरह के वो बल्ब या ट्यूबर्स या जो है वो डाल देंगे आपको बैग में और आप इसको आराम से ग्रो कर सकते हैं। ये सर्दी का मौसम है, ग्लैडियोलस लगाने का मज़ा ही कुछ अलग है। ज़रूर से कुछ तो ग्लैडियोलस आप कम से कम आपके बागान में या फिर आपके जो गमले में लगाइए और देखिएगा इसका नज़ारा। मैंने भी काफ़ी सारा लगाया, देसी भी लगाया और केनियन वैरायटी भी लगाई। ये कुछ पौधे हैं आपको, ये जो पर्सलेन है या फिर आपको 9 o'clock या 10 o'clock कहते हैं, इसका बंच में मिलते हैं करीब 15-20 में, 10 रुपये में मिल जाते हैं। और कुछ बेयर रूटेड प्लांट्स भी आपको मिल जाएंगे 10 रुपया 15 रुपये में। सारे तरह के जो सीजनल फ्लावर प्लांट्स है 10 से 15 रुपये में या 20 रुपये में बेयर रूटेड प्लांट्स मिल जाएंगे, आप आपके घर में ले आकर बंगला में मिलते। ये मेरे एक सब्सक्राइबर है, मुझे मिल गए और बहुत ही अच्छी जानकारी है इनके। ये मुझे बता रहे हैं कि गुलाब का फूल पौधा या कोई भी पौधा खरीदने के बाद इसको कैसे ट्रीटमेंट करना चाहिए, घर में कैसे इसको रखना चाहिए, कैसे इसके रिपोर्टिंग करनी चाहिए, क्या क्या कंडीशंस है, तो वो मुझे बताया। तो मैं उम्मीद है बहुत जल्दी उनकी मशवरा मान के एक बनाऊँगा। और काफ़ी लोग मुझे पूछते हैं कोकोपीट का ब्रिक कहाँ मिलेगा, तो ये galiff street market में आ जाइए, बहुत सस्ता मिलता है। ये 5 किलो का ब्रिक है, 300 रुपये में आपको मिल जाएगा ये कोकोपीट का ब्रिक। आप इसको बना सकते हैं, कम से कम 40-50 किलो कोकोपीट बन जाएगी आपको। और ये सारे खाद मैन्योर्स एक एक मिल जाएंगे, सारे औजार मिल जाएंगे, सारे स्प्रे मिल जाएंगे, स्प्रेयर तरह तरह के स्प्रेयर मिल जाएंगे आपको। ये सारे पेस्टिसाइड्स हैं, तरह तरह के पेस्टिसाइड, फंजीसाइड्स और कुछ ये देखिए साफ का पैकेट, छोटा छोटा पैकेट भी मिल जाएगा 10 रुपया 15 रुपया 20 रुपये वाला। ये नीम केक की खली का पैकेट है, आधा किलो का पैकेट है, आधा किलो 1 किलो, तरह तरह के खाद के पैकेट आपको मिल जाएंगे। और आप चाहते हैं कि फोलिएज प्लांट हो, तरह तरह के फोलिएज प्लांट जितना भी है, रिबन प्लांट है, डिफेनबैकिया है, या फिर आपका क्रिसमस ट्री है, ये क्रिसमस ट्री का सीजन है, आप ला सकते हैं अभी क्रिसमस ट्री बाज़ार से। और तरह बिगोनिया है, और ये चाइनीज़ एवर ग्रीन है, ड्रेसिना है, और तरह तरह के आपको गेंदे मिल जाएंगे तरह तरह के कलर के। और ये सारे एलोवेरा है और एडेनियम है, तरह तरह के पौधे, 100 टाइप्स ऑफ पौधे, हंड्रेड्स नहीं थाउजेंड्स ऑफ टाइप्स के पौधे आपको यहाँ पर मिल जाएंगे, और वो भी रीजनेबल प्राइस में। ये क्रिसैंथेमम है, काफ़ी अच्छे क्रिसैंथेमम है, पॉइंटसिटी है, पॉइंटसिटी सर्दी में लगाने का टाइम होता है क्रिसमस टाइम में। और ये काफ़ी सारे पॉट्स है, प्लास्टिक का पॉट्स, हैंगिंग पॉट भी है, और कुछ बैल्कनी, ये सब जो देख रहे हैं बैल्कनी पॉट्स है, बैल्कनी में लगाने के लिए, हैंगिंग पॉट्स के लिए बहुत अच्छे होते हैं। और आपको औजार चाहिए, तरह Gardening Tools चाहिए, तो सारे तरह के Gardening Tools अच्छी क्वालिटी के यहाँ पर मिल जाएंगे। और जिस तरह के आपका चाहिए, तरह तरह के जो हैंगिंग बास्केट्स या फिर पॉट्स, ये सारे मिल जाएंगे। और सर्दी का टाइम है तो ज़रूर से आप कोलियास और पिटूनिया का तो टाइम होता है, कोलियास, पिटूनिया, गेंदा, डालिया और आपका गुलदाउदी, ये तो 5 फूल आपको ज़रूर लगाना चाहिए। कोलियास के फूल नहीं है, ये फुलियस प्लांट्स है, बहुत अच्छा। और तरह तरह का आपका जाफरी का भी मिल जाएगा प्लांट्स, और गुलाब का तो कहना ही क्या है। और तरह तरह के आपको जो और भी तरह के फोलियस प्लांट्स है, हैंगिंग बास्केट्स है। और ये सारे आप जो देख रहे हैं, ये तो पर ये कॉक्सकॉम है और पिटूनिया है, तरह तरह के आजकल बहुत हाइब्रिड वैरायटी के पिटूनिया आ गए हैं, बहुत बहुत अच्छा लगता है इस तरह का जो फील है। और आपको कुछ क्रिसैंथेमम मिल जाएंगे और कॉक्सकॉम मिल जाएंगे, जिसको हम कहते हैं सिलोसिया। और हर तरह के पौधे जो भी आप सोच सकते हैं। और रेडीमेड जो भी आप पौधे खरीदेंगे तो उसका जो है कली के समेत खरीदिए, फूल खिला हुआ उस तरह से वो ज़्यादा दिन टिकते नहीं है। तो आप ऐसा पौधा खरीदिए जिसमें कली पूरी मात्रा में आई हुई है, और उसी तरह में फिर खिलेंगे तो आपको देखने में मज़ा आएगा। तो ये तो कुछ पर्सलेन के पौधे, ये बंच लगा रखा है एक, उसने कुछ ग्लैडियोलस के बाल भी है, तरह काफ़ी सारे सीड्स भी मिल जाएंगे। और कुछ क्ले पॉट्स चाहिए जिनको पॉट्स तरह तरह के साइज़ के, तरह तरह टाइप्स के पॉट्स चाहिए, ये यहाँ सारे पॉट्स मिल जाएंगे। और ये गुलाब वाला है, ये बहुत अच्छा है, मैंने डिस्क्रिप्शन में भी दे रखा है। तरह तरह के गुलाब ये बेचते हैं, तो ये गुलाब के स्पेशलिस्ट हैं, इनको वो कहते हैं कि। और ये मार्केट शनिवार रविवार को सिर्फ खुलता है, हफ्ते में एक दिन रविवार सुबह 6 से लेके शाम को 6 बजे तक ये चलता है बाज़ार। और ये बहुत अच्छा बाज़ार है। तो अगर ये वीडियो पसंद है लाइक कर दीजिए, आपको यार दोस्तों के साथ शेयर करना है तो शेयर कर दीजिए। Gardening is my passion hard Hindi version में नए हैं तो ज़रूर सब्सक्राइब करें। मैं आपको आगे आगे चल के बहुत सारे देखने जा रहा हूँ, पार्ट 2 देखना नहीं बोले, वो बहुत जल्द आ रहा है।